देख लो Choupal, देख लो Choupal रे सब बड़ा बडेरा, सब बड़ा बडेरा आओ जी, सब लोग लुगाया आओ जी, टाबरिया ने संग ल्याओ जी।
देख लो Choupal, देख लो Choupal रे सब बड़ा बडेरा, सब बड़ा बडेरा आवो जी, सब लोग लुगाया आवो जी, टाबरिया ने संग लाओ जी।
नमस्कार, आप सभी का Choupal कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन। दर्शकों कहते हैं कि भीड़ से अलग नज़र आने का मतलब है कि कुछ तो खास बात है आप में, कुछ तो खास योग्यता है आप में। और जीवन में खास भी वही करते हैं जिनमें कुछ बात होती है, जिनमें कोई योग्यता होती है। ऐसे ही आज हम लेकर आए हैं हमारी प्रगतिशील नवाचारी सफल किसान कंचन मीना जी की सफलता की कहानी, जिन्होंने मशरूम बीज का उत्पादन करके जो ना केवल स्वयं को बल्कि कई और लोगों को भी रोजगार मुहैया करा रही है। और आज इनकी इसी सफलता की कहानी को आप तक पहुंचाने के लिए हम आए हैं जयपुर के दांतली गांव में। तो आइए मिलते हैं हमारी आज की प्रगतिशील सफल नवाचारी महिला किसान कंचन मीना जी से। कंचन मीना जी, आपका हमारे कार्यक्रम Choupal में बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन। कंचन जी, मशरूम की खेती तो सभी करते हैं, लेकिन आपने कुछ हटकर कुछ नया किया, यानी आपने मशरूम स्पॉन, मशरूम के बीजों का उत्पादन किया।
जी। जी। जी।
तो ये आइडिया, ये नवाचार आपके मन में कैसे आया?
देखो, मैं शादी के बाद में पढ़ाई करना चाहती थी, तो मैंने पति के सामने रखा, इस मेरी डिमांड रखी कि मैं मुझे पढ़ाई करनी है, गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करनी है मुझे। तो इसी वजह से मैंने गवर्नमेंट जॉब की तैयारी के लिए कहा, तो मेरे पति ने कहा कि क्या गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हो आप, अ, कुछ ऐसा करो जो जॉब तो हर कोई किसी के लिए करते हैं, अपने लिए करते हैं, कुछ ऐसा करो कि जो दूसरों को भी रोज़गार मिल जाए।
हम्म।
तो ऐसा सोच के उनके पति ने कहा कि कुछ ऐसा करो जो अलग फील्ड हो, अ, किसी को रोज़गार मिल जाए। तो यही सोचकर मैंने इसी पर फोकस किया कि ठीक है, कुछ ऐसा ही करते हैं जिससे किसी को रोज़गार भी मिल जाए और अपना भी सपना पूरा हो जाए।
जी। और इसीलिए आपने मशरूम की खेती ना चुनकर कुछ अलग करने की सोची, यानी आपने मशरूम बीजों का उत्पादन करने का सोचा।
जी। जी।
तो आपके लिए बहुत सारी चुनौतियाँ भी आई होंगी जब आपने इसको चुना, इस स्टार्टअप को चुना, तो किस तरह की चुनौतियाँ आपके सामने आई?
इसके लिए तो काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ा मुझे, जैसे फाइनेंशियल कंडीशन भी थी और घर वालों की भी प्रॉब्लम थी कि और एजुकेशन की भी इसकी भी थी कि कहाँ से इसकी जानकारी ले, इन सब की परेशानियाँ सामने आई मेरे। तो हमने सर्च करके देखा कि भाई कहाँ से इसकी स्टडी करें, कहाँ से कैसे जो शुरुआत करनी है।
शुरुआत करें।
तो ऐसे हमने यहाँ से अपने हिमाचल प्रदेश सोलन है, वहाँ डीएमआर इंस्टीट्यूट है, वहाँ से हमने इसकी जानकारी ली, इसकी ट्रेनिंग ली हमने बीज बनाने की।
हम्म। हम्म।
तो फिर ट्रेनिंग लेने के बाद में हमने यहाँ पर प्रोसेस चालू किया।
हम्म।
तब करके देखा, फिर यहाँ दुर्गापुरा अपनी लैब है, इंस्टीट्यूट है, यहाँ पर भी जो वो है इंस्टीट्यूट है, वहाँ उनके पास प्रदीप जी सर है, उनके जानकारी में आके हमने और इसके बीज बनाने की प्रक्रिया शुरू की।
जी कंचन जी, आपने बताया कि आपने डीएमआर सोलन से और इसके साथ ही रारी दुर्गापुरा से आपने प्रशिक्षण लिया।
जी।
जब आपने प्रशिक्षण लिया तो आपने सोचा कि क्यों ना हम इसके सेटअप को शुरू करें, तो उस समय अ, किस तरह की लागत आई और इसके लिए सरकार ने किसी तरह का कोई लोन आपको दिया, कोई सब्सिडी के रूप में कोई सहायक राशि दी, इसके बारे में भी जानना चाहेंगे।
जी। जी बिल्कुल, हमें बहुत सी फाइनेंशियल कंडीशन के प्रॉब्लम का सामना करना पड़ा था। हमारे पास इतनी लागत नहीं थी कि हम ये सेटअप स्टार्ट कर सके।
हम्म।
तो हमने बैंकों में इनमें ट्राई किया कि लोन भी मिल जाए तो तो हमारे गांव में एक बैंक है, वहीं पर जाकर हमने महीना दो चार महीने के लिए वहाँ चक्कर काटते रहे हम, फिर भी हमें लोन नहीं मिला।
हम्म।
फिर गांव में एक बैंक मैनेजर नया आया था, उन्होंने इंटरेस्ट दिखाया इसमें, जो हमारा हमारा प्रोजेक्ट हमने दिखाया उनको, तो उन्होंने इंटरेस्ट लिया। तब हमें नौ लाख का लोन अवेलेबल करवाया उन्होंने Mudra yojna पर, जो Mudra yojna हुई, हाँ, उस पर हमने नौ लाख का लोन लिया था उस पर, तब जाके हमने सेटअप स्टार्ट किया था।
मुद्रा लोन।
बाकी घर वालों की भी काफ़ी ऐसे थी कि पता नहीं कि नए लड़के लड़की है, कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, तो उनका भी थोड़ा सा ऐसे उत्साह नहीं था हमारे इस काम को लेके कि कर भी पाएंगे या नहीं। तो हम भी थोड़ा सा ऐसे हताश हो गए थे। फिर बाद में हम लोगों ने उनको समझाया, तब उन्होंने देखा कि कैसे ये क्या कर रहे हैं, तब जाके हमारा सपोर्ट करना फिर स्टार्ट कर दिया उन लोगों ने।
अ, बिल्कुल कंचन जी, वो कहते हैं ना कि जहाँ चाह वहाँ राह, क्योंकि आपके मन में कुछ कर गुजरने का सपना था और सरकार ने भी आपकी सहायता मुद्रा लोन के अ, रूप में आपकी की और किसी तरह की कोई गारंटी के बिना ये लोन आपको दिया गया है।
जी। जी। जी जी।
अब आप बाकी महिलाओं को क्या मैसेज देना चाहेंगे कि अगर वो भी स्टार्टअप शुरू करना चाहें, आपकी तरह कोई काम शुरू करना चाहें, तो उन्हें क्या आप अ, मैसेज देना चाहेंगे, क्योंकि आप खुद एक प्रेरणा है बाकी महिलाओं के लिए।
जी। मैं उन माताओं बहनों को संदेश देना चाहती हूँ कि जो भी आपने सपने देखे हैं उनको पूरा करने की हिम्मत रखो, उनको सामने रखो, कोई अपने घर वाले नहीं माने तो उनको मनाने की कोशिश करो। कोई सपोर्ट चाहिए तो सरकार का तो सपोर्ट है ही, और बाकी अपने सपने रखो, उसको साकार करो और आत्मविश्वास रखो तो सब कुछ संभव है। अपने सपने सामने रख के और अपने उनको पूरा करने की कोशिश करो।
देखिए, कंचन मीना जी ने बहुत ही अच्छी बात कही कि अपने सपने पास हो और अपनों का साथ हो तो आप किसी भी बुलंदी को हासिल कर सकते हैं। जैसे इन्होंने नई सफलता की कहानी रची, ऐसे बाकी महिलाएं भी इनसे प्रेरणा लेकर सफलता की कहानी रच सकती हैं। ये थी मशरूम स्पॉन के नाम से प्रसिद्ध हमारी नवाचारी महिला किसान कंचन मीना। और आइए मिलते हैं अब इनके सहयोगी से, इनके जो पति हैं शंकर मीना जी से, वो भी किस तरह से मशरूम स्पॉन में कार्य कर रहे हैं और इनका सहयोग कर रहे हैं। शंकर मीना जी, आपका हमारे कार्यक्रम Choupal में बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद मैम।
हमने कंचन जी से सामान्य बात तो कर ही ली, अब आपसे जानना चाहेंगे कि आप ये मशरूम स्पॉन यानी जो मशरूम का बीज है उसे आप कैसे तैयार करते हैं?
जी। जी मैम। मैम इसका प्रोसेस बिल्कुल अलग होता है। ये नॉर्मल बीज की तरह नहीं होता है कि जैसे हम बात करें कि गेहूं में गेहूं आ जाता है, सरसों में सरसों आता है, अगली बार बिजाई उसी से कर लेते हैं। मशरूम का कोई बीज नहीं होता बेसिकली मैं आपको बता दूँ, फंगस से कवक होती है जो कि इसको हम क्या है एक मल्टीप्लाई का एक फॉर्मेट होता है जो साइंटिस्ट के द्वारा बनाया गया है, उसके थ्रू हम इसका सीड तैयार करते हैं। तो होता क्या है इसमें, अ, हम स्टार्टिंग में जैसे बॉयलर होता है हमारे पास, बॉयलर है, बॉयलर से हम उसमें स्टीम तैयार करते हैं लकड़ी वगैरह जला के। वो स्टीम से फिर क्या होता है, हमारा केटल वगैरह होती है, केटल के अंदर हम गेहूँ डाल के उसको केटल गेहूँ को बॉयल करते हैं। गेहूँ को इसलिए बॉयल करते हैं क्योंकि जो मशरूम का जो खाना होता है वो किसी ग्रेन में पाया जाता है। सेलुलोज और लिग्निन एक कंटेंट हो जा होता है जो मशरूम फंगस के लिए खाने का काम करती है। गेहूं को हम इसलिए यूज़ करते हैं, गेहूं में जो क्वालिटी होती है वो अच्छी होती है, इसका जो स्पॉन में बेटर इफेक्ट होता है, उसकी क्वालिटी इंप्रूव होती है स्पॉन की, इस वजह से हम गेहूं को यूज़ करते हैं। तो गेहूं को हमने पहले बॉईल कर लिया केटल में, हमारी केटल में बॉईल करने के बाद में हमारे पास जो चालने वगैरह होते हैं बेसिकली बड़े, उनमें हम उसको डाल देते हैं ताकि उसका जो एक्स्ट्रा पानी होता है वो उसमें से निकल जाए। वो निकलने के बाद में थोड़ा सुखा लेते हैं उसको, और बॉईल इतना ही करना होता है कि जैसे घुघरी टाइप का बन जाए, देसी भाषा में समझाऊं कि दाना गेहूं का फटे भी नहीं, उसमें अंदर मॉइस्चर भी चला जाए, उतना ही हम उसको बॉईल करते हैं। वो बॉईल करके सुखाने के बाद में हम उसको अंदर लेके जाते हैं, वहाँ पे उसमें कैल्शियम कार्बोनेट, कैल्शियम सल्फेट एक फिक्स क्वांटिटी में उसमें मिक्स करते हैं, और फिर हमारा जो पैकिंग जो एक एक के जी का रहता है वो हम करते हैं वहाँ पे।
शंकर जी, आपने प्रोसेस तो बता दिया कि कैसे आप स्पॉन को तैयार करते हैं, लेकिन किस मशरूम की वैरायटी का आप स्पॉन तैयार करते हैं वो भी हम आपसे जानना चाहेंगे।
एक्चुअली क्या मशरूम की बहुत सारी वैरायटीज आती है। लोग जनरली बटन मशरूम को जानते हैं या ऑयस्टर मशरूम को जानते हैं ज़्यादातर, बट उसके अलावा भी गैनोडर्मा, शिटाके, अपना लॉयंस मैंने, मिल्की मशरूम, कई तरह की वैरायटीज़ है, हज़ारों तरह की वैरायटीज़ है। हम जो मशरूम का बीज तैयार करते हैं मैम, वो ऑर्डर बेसिस पे रहता है, और इंडिया में जो अभी माहौल चल रहा है मशरूम का वो बटन मशरूम का ज़्यादा है। तो हमारा जो 80% जो प्रोडक्शन होता है हमारे यहाँ पे वो बटन मशरूम का ही होता है, उसके स्पॉन का होता है। उसके बाद में हम ऑयस्टर मशरूम तैयार करते हैं, मिल्की भी करते हैं, शिटाके बाकी भी तैयार करते हैं, बट बटन के जो यहाँ कंजप्शन है अपने इंडिया में उसका ही हम ज़्यादा प्रोडक्शन कर रहे हैं।
शंकर जी, आपने ये तो बता दिया हमें कि कैसे आप मशरूम स्पॉन को तैयार करते हैं और किस तरह की जो वैरायटीज़ हैं, अलग-अलग तरह की जो वैरायटीज़ हैं, उनका आप स्पॉन तैयार करते हैं।
जी।
अब हमारे दर्शक आपसे जानना चाहेंगे कि आप किस तरह से मार्केटिंग करते हैं, विपणन कैसे आप करते हैं इसका?
मार्केटिंग दीपा जी मैं आपको बताऊँ, मार्केटिंग हम ऑनलाइन भी कर रहे हैं, जो क्योंकि सोशल मीडिया का ज़माना है, ऑनलाइन का ज़माना आज के टाइम में लोग सब ऑनलाइन ही आ गए हैं। तो हम सारा हमने वेबसाइट बना रखी है जीवन मशरूम डॉट कॉम के नाम से, अलग अलग फेसबुक पे भी है, लिंक्डइन पे, इंस्टा पे, ट्विटर पे, हर जगह जहाँ पे भी लोग अवेलेबल रहते हैं प्रोडक्ट के हिसाब से, तो हम वहाँ पे अवेलेबल है ऑलरेडी इसी वजह से। और होता क्या है कि मार्केटिंग आप कितना सोशल मीडिया से कर लीजिए, वो आपका एक बार प्रोडक्ट को वहाँ तक पहुँचा देता है, बट मेन जो प्रोडक्ट की क्वालिटी और असली जो मार्केटिंग होती है वो करता है आपका कस्टमर जो उसको यूज़ कर रहा है, क्योंकि वो जो माउथ पब्लिसिटी जो करेगा वो खुद यूज़ करके दूसरों को जो बताएगा कि हाँ मैं यहाँ से बीज ले रहा हूँ, इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है, मेरा अच्छा क्वालिटी का प्रोडक्शन आ रहा है, सारी चीज़ें, तो वो फिर आपको रिकमेंड करते हैं कि हाँ आप भी वहाँ से लीजिए। ऐसे हमारी माउथ पब्लिसिटी बहुत अच्छी हो रही है, जिसकी वजह से हमारे पास जो डिमांड है आज की तारीख में, वो डिमांड हमारे पास तीन से चार गुना डिमांड है, जबकि प्रोडक्शन हमारा बहुत कम है।
आपने बताया कि आप माउथ पब्लिसिटी के द्वारा और डिजिटल मार्केटिंग के द्वारा अपना जो उत्पादन है उसे आप बेच रहे हैं। आपकी पैन इंडिया में लगभग पाँच सालों से अधिक की सप्लाई है, बाहर से भी आपके ऑर्डर आते हैं, एक अच्छी खासी एम्प्लॉयज़ की आपके पास एक टीम है, तो भविष्य में आपके और क्या टारगेट है?
मैम भविष्य में हमारा जो है टारगेट काफ़ी बड़े हैं, क्योंकि हम हमारी जो कंपनी को हम इंटरनेशनल लेवल पे लेके देख रहे हैं कि फ्यूचर में हम जो है हमारा टारगेट वही है कि इसको कंपनी को एक इंडिया लेवल पे नहीं, हम इसको ऐसा ब्रांड बनाना चाह रहे हैं कि जो इंटरनेशनल लेवल पे हमारा एक, क्योंकि फॉरेन आपको देखते हैं कॉन्सेप्ट तो पूरा वर्ल्ड वाइड लेके चलते हैं, उसी तरह का हमारा कॉन्सेप्ट है। तो अभी हमारा जो प्रोडक्शन कैपेसिटी है वो दस टन मंथली हमारी है, जो कि इस साल जो हमारा टर्नओवर था लगभग पचहत्तर लाख का लगभग का रहा है। आगे आने वाले टाइम में हम इसको बढ़ा के लगभग वन मंथ का हमारा फाइव से सिक्स सी आर का रहेगा, जो कि हम वो लेके जाना चाह रहे हैं अभी फ़िलहाल। और हमने जो शुरुआत की थी स्टार्टिंग में, वो एक छोटे से कमरे से की थी, एक दो मशीनों के साथ में।
2017 में। उसके बाद हमने नेक्स्ट ईयर को जैसा जो प्रॉफिट होता गया हम उसको इसी में लगाते गए, तो आ, हमारा जो पिछले से पिछले साल था वो 24 लाख का अराउंड का टर्नओवर था। फिर सेकंड जो लास्ट ईयर था हमारा वो था थर्टी फाइव लाख का, और इस साल जो हमारा टर्नओवर रहा है वो सेवेंटी फाइव लाख का लगभग रहा है। क्योंकि और हमारा जो प्रोडक्ट की क्वालिटी हमने वो प्रॉपर मेंटेन करके चल रहे हैं, उसमें हमने प्रॉफिट पे ध्यान नहीं दे रहे हम कि हम क्वालिटी मेंटेन करके चल रहे हैं ताकि क्लाइंट हमारे ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ते रहे। और पैन इंडिया हम सप्लाई कर रहे हैं, बाहर भी एक्सपोर्ट से ऑर्डर आते हैं बाहर से भी, जैसे कि दुबई वगैरह से, नेपाल, भूटान से, यहाँ जैसे जैसे ऑर्डर आते हैं उस हिसाब से हम वहाँ सप्लाई करते रहते हैं। आगे जो हम अभी लैब को हमारा एक्सपेंड का एक्सपेंशन का काम भी चल रहा है कि उसके हम इसकी जो कैपेसिटी अभी हमारे दस ton monthly per month capacity है, उसको हम मंथ पर मंथ जो है पचास से साठ टन मंथली कैपेसिटी हमारी हो जाएगी, जिसकी वजह से हमारा टर्नओवर भी काफ़ी बढ़ेगा और कंपनी को हम जो फ्यूचर में वो एक इंटरनेशनल लेवल पे देखना चाह रहे हैं, एज ए ब्रांड की तरह हम इसको लेके जाना चाह रहे हैं, वही हमारा भी है, उसी टारगेट को सेट करते हुए हम उस हिसाब से काम कर रहे हैं मैम।
जी, यानी कि शंकर जी, कुल मिलाकर बात यह है कि भारतीय बाज़ार में तो मशरूम स्पॉन की मांग है ही, साथ ही साथ विदेशों में भी इसकी मांग बढ़ती जा रही है और आप लगातार कुछ ना कुछ नए नए प्रयोग करके भारतीय बाज़ार के साथ साथ विदेशों में भी इसकी सप्लाई कर रहे हैं।
जी बिल्कुल बिल्कुल जी।
आपसे पूछना चाहेंगे कि अगर मान लीजिए कोई आप ही की तरह किसान जुड़ना चाहे या इसका उत्पादन करना चाहे तो क्या सरकार किसी तरह की कोई सब्सिडी देती है या कोई लोन की सुविधा है, ये भी जानना चाहेंगे आपसे।
जी दीपा जी, सरकार की तरफ से काफ़ी स्कीम्स आ रही है लोन के रिगार्डिंग, जिसमें बिना कोलेट्रल, बिना किसी गारंटी सिक्योरिटी के आपको लोन मिलता है। जैसे मुद्रा स्कीम हुई, उसमें अलग अलग स्टेप्स है। उसके अलावा भी अगर आपका बड़ा प्रोजेक्ट है तो उसमें भी गवर्नमेंट काफ़ी अच्छा बिना गारंटी के, अभी तो M C C G T M C के अंदर पाँच करोड़ तक का गवर्नमेंट ने लिमिट बढ़ा दी कि बिना आप गारंटी के लोन ले सकते हैं। तो ऐसी कई स्कीम्स है, वहाँ से आपको लोन मिल जाएगा। बात रहती है सब्सिडी की, तो सब्सिडी के पार्ट पे भी गवर्नमेंट ने पहले तो ओनली कैपिटल सब्सिडी मिलती थी कि जो अभी एन एच एम है वगैरह है, जो अपने नेशनल हॉर्टिकल्चर मिशन और बोर्ड वगैरह है, वहाँ से मिलती है सब्सिडी इसमें मशरूम की, जिसके अंदर मशरूम उत्पादन पे जो है आपको आठ लाख की सब्सिडी है, फोर्टी परसेंट कैपिंग आठ लाख की, और मशरूम की खाद बनाने पे जिसको कंपोस्ट कहते हैं, अगर वो यूनिट डालते हैं आप तो उस पर आठ लाख की अलग से सब्सिडी है, फोर्टी परसेंट उस पर कैपिंग वगैरह के। और अगर आप स्पॉन यूनिट डालना चाह रहे हैं तो उस पर फोर्टी परसेंट के हिसाब से सिक्स लाख की आपको सब्सिडी मिलेगी। ये तो सब्सिडी का उस तरह से आपको पूरा गवर्नमेंट सपोर्ट कर रही है। उसके अलावा भी इंटरेस्ट सबवेंशन स्कीम्स भी आ चुकी है गवर्नमेंट की अभी, मतलब एक डेढ़ साल के अंदर, जिसमें कि आपने जो लोन लिया है उस पर भी गवर्नमेंट की तरफ से किसी पे फाइव परसेंट इंटरेस्ट की छूट है, किसी पे सिक्स परसेंट इंटरेस्ट की छूट है, तो वो भी अभी गवर्नमेंट पे, मतलब गवर्नमेंट का पूरा फोकस जो है किसानों पे आ चुका है। और जो प्रधानमंत्री जी का सपना है कि किसानों की इनकम डबल की जाए, तो उस पर सर मतलब भारत काफ़ी अच्छा काम कर रही है, गवर्नमेंट अच्छा काम कर रही है, और उसी के देखते हुए स्कीम्स बहुत अच्छी अभी लॉन्च हो चुकी है इंडिया में।
जी, तो हमारी सरकार का यानी हमारी मोदी सरकार का जो सपना था कि 2022 में किसानों की आय बढ़े, आप उस सपने को लगातार पूरा कर रहे हैं।
जी
लगातार आपकी जो आय है वो डबल होती जा रही है।
आपके इस उत्पादन के ज़रिए जो मशरूम स्पॉन जो आप कर रहे हैं इसके माध्यम से। आपसे पूछना चाहेंगे कि इसके लिए किसी तरह की कोई परमिट, लाइसेंस की रिक्वायरमेंट होती है, और इसके साथ ही जब आप इस कार्य को करते हैं तो कोई पुरस्कार आपको मिला किसी भी क्षेत्र में, जैसे आपने कहा था कि आर के वी वाई ने आपको 2019 में पुरस्कृत किया, तो ये अनुभव क्या था आपका?
देखिए, ये कि लोगों के दिमाग में कई तरह की भ्रांतियाँ हैं कि हम मशरूम खेती करें तो उसके लिए पता नहीं कोई परमिट की रिक्वायरमेंट होती है, क्योंकि ये सब्ज़ी महंगी है, तो लोगों के इसके लेके अलग ही कॉन्सेप्ट है कि दिमाग के अंदर। बट मैं आपको बता दूँ, खेती के लिए कोई परमिट की रिक्वायरमेंट नहीं है। आप मशरूम उगा के डायरेक्ट मंडी में बेचिए, उसमें कोई रिक्वायरमेंट नहीं है आप किसी तरह के लाइसेंस की। हाँ, अगर आप उसका बाय प्रोडक्ट बनाते हैं, किसी आपने उसमें कि पापड़ अचार वगैरह कुछ ऐसा कन्वर्ट करके आप बना रहे हैं, then उसमें आपको फूड लाइसेंस वगैरह की जो नॉमिनल जो रहती है उनकी रिक्वायरमेंट होती है। ये तो आपका मशरूम का हो गया। बट आप हाँ, अगर आप मशरूम के स्पॉन लेबोरेटरी डालना चाह रहे हैं, मशरूम का स्पॉन का प्रोडक्शन करना चाह रहे हैं, तो उसमें मैं आपको बता दूँ, उसमें कई तरह के परमिट्स की रिक्वायरमेंट रहेगी। जैसे आपका रजिस्टर्ड होना चाहिए लेबोरेटरी, थोड़ा सा मतलब सर्टिफाइड भी होनी चाहिए गवर्नमेंट नॉर्म्स के अकॉर्डिंग। प्लस जैसे अगर आपको बाहर, जैसे हमारा भी जो मैं बता दूं, हम जो कल्चर वगैरह इंपोर्ट कर रहे हैं वो नीदरलैंड से आता है हमारा टोटल कल्चर जो होता है, तो उसके लिए अलग से क्वारंटाइन परमिट की रिक्वायरमेंट होती है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से इशू होता है। ये परमिट बिल्कुल अलग होता है और इसके परमिट से ही आपको बाहर से आप टिश्यू कल्चर वगैरह वाला जो है वो मंगवा सकते हैं। अदरवाइज़ आप बाहर से कोई भी, अगर आपको इंपोर्ट एक्सपोर्ट लाइसेंस भी है तो भी आप बाहर से नहीं मंगवा सकते कि आपके पास इंपोर्ट एक्सपोर्ट का लाइसेंस है कि आप वो टिश्यू कल्चर मंगवा लीजिए, ऐसा नहीं है। इसके अलग से एक क्वारंटाइन वाला सर्टिफिकेट होता है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इशू करती है, वो आपको लेना ही पड़ेगा। तो ये परमिट्स की बात हो गई। और जैसा कि आपने बताया कि पूछा कि आर के रफ्तार में, हाँ, गवर्नमेंट ने as a innovative startup Rajasthan में देखते हुए हमारे को उन्होंने गवर्नमेंट ने सेलेक्ट किया था। आर के रफ्तार की स्कीम आई थी गवर्नमेंट की, तो उसमें हमारा सिलेक्शन हुआ था और काफ़ी गवर्नमेंट का सपोर्ट मिला उसकी वजह से हमारे को।
जी, आपने कहा कि अगर कोई स्टार्टअप करता है तो हमारी सरकार भी उसके लिए सहयोग करती है, और क्योंकि हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी का सपना है कि जॉब गिवर्स बने ना कि जॉब टेकर्स, तो जो युवा हमारे सरकारी नौकरी में जाना चाहते हैं उनको आप स्टार्टअप के लिए कैसे प्रोत्साहित करेंगे, क्या मैसेज देना चाहेंगे आप?
जी। देखिए, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का अभी बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट चल रहा है। मतलब जो टारगेट्स है गवर्नमेंट के, वो सीधे कॉन्सेप्ट क्लियर है उनका कि हम सरकारी नौकरियों को उतना तवज्जो ना देते हुए उनको रोज़गार दे, स्वरोजगार दे। छोटे-छोटे वो कॉन्सेप्ट लेके आ रहे हैं कि आप छोटा-छोटा कुछ स्टार्टअप कीजिए, हम आपको सपोर्ट कर रहे हैं, फिनेंशियली भी सपोर्ट कर रही है, सब्सिडीज़ के माध्यम से गवर्नमेंट सपोर्ट कर रही है। आप जैसे चाइना वगैरह को देखिए, जापान वगैरह देखिए, उनके छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट्स हैं, हर घर में आपको वहाँ पे रोज़गार मिलेगा, हर घर में कुछ ना कुछ बिजनेस है, छोटा मोटा ये चाहिए वो। तो उस तरह गवर्नमेंट का भी आप देखिए पूरा फोकस वैसा है कि आप कुछ स्टार्टअप कीजिए ताकि आप खुद तो आप स्वरोजगार होंगे ही, साथ में आप और लोगों को भी रोज़गार दे पाएंगे। अभी काफ़ी चीज़ें चल रही गवर्नमेंट की, अच्छी अच्छी स्कीम्स आ चुकी है इस, इसकी वजह से कि हाँ आप उनसे लोन ले सकते हैं बिना गारंटी वगैरह के, वो जैसे मैंने पहले बताया आपको। तो उस तरह का आप उनका स्कीम्स का फ़ायदा उठा के आप खुद का बिज़नेस कीजिए, सरकारी नौकरी तरफ मत भागिए, क्योंकि वहाँ सिर्फ आपका घर चलेगा। अगर आप बिज़नेस करते हैं तो आपकी वजह से दस लोगों का भी घर चल सकता है। तो ये दिमाग में रखते हुए आप इस चीज़ स्टार्टअप का जो बिज़नेस का है उसके पीछे लगिए। ऐसा नहीं होता बड़ा बिज़नेस ही करे, आप छोटा सा काम भी कर सकते हैं, उससे आप शुरुआत कीजिए, बड़ा अपने आप हो जाता है समय के साथ में।
जी शंकर जी, आपने बहुत ही बेहतरीन बात कही कि छोटे-छोटे प्रयासों से हम बड़ी मंजिल को, बड़े सपने को हासिल कर सकते हैं। और देखिए दर्शकों, जहाँ चाह वहाँ राह होती है। अगर आपके मन में किसी तरह की कोई लगन हो, इच्छा शक्ति हो और दृढ़ संकल्प हो, तो आप भी एक बड़ी कामयाबी को हासिल कर सकते हैं। जैसे हमारे जो भी नवाचार और प्रगतिशील किसान हैं कंचन मीना जी और शंकर मीना जी, उन्होंने मशरूम स्पॉन के ज़रिए प्राप्त की, वैसे ही आप भी कर सकते हैं। शंकर जी, आपने हमारे कार्यक्रम Choupal में बहुत ही बेहतरीन जानकारी दी, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
दर्शकों, मशरूम स्पॉन यानी कि मशरूम के बीज को हम कैसे तैयार करें, ये जानकारी तो हमने ले ही ली है, लेकिन क्योंकि आज Choupal की टीम आई है दांतली गांव में और आज हम इनके यादों को सहेज कर अपने साथ ना ले जाएं, ऐसा भला कैसे हो सकता है। तो आइए देखते हैं यहाँ की महिलाओं द्वारा तैयार किया गया लोकगीत।
तो दर्शकों, अभी आपने जानकारी ली कि कैसे हम मशरूम स्पॉन को तैयार करें और इसमें जो हमारी प्रगतिशील महिला किसान है कंचन मीना, वो ना कि बाकी महिलाओं के लिए प्रेरणा है बल्कि कई महिलाओं को रोज़गार भी दे रही है। तो आज Choupal कार्यक्रम में बस इतना ही, फिर हाजिर होंगे एक नए विषय के साथ एक नई जानकारी को लेकर। तब तक के लिए राम राम सा।
मेरे पे तो मोटी खोल।